हेलो दोस्तों, आज के क्लास में हम speedy Bihar current affairs July 2024 edition में दिया गया चैप्टर बिहार भारत रत्न एवं पद्म पुरस्कार 2024 इस टॉपिक को कवर करेंगे। मेरा नाम प्रियंका है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। बिहार भारत रत्न एवं पद्म पुरस्कार 2024 भारत सरकार ने पांच प्रतिष्ठित हस्तियों कर्पूरी ठाकुर, लाल कृष्ण आडवाणी, एम एस स्वामीनाथन, पीवी नरसिम्हा राव और चौधरी चरण सिंह को भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न 2024 दिया है। भारत सरकार ने पांच प्रतिष्ठित हस्तियों कर्पूरी ठाकुर, लाल कृष्ण आडवाणी, एम एस स्वामीनाथन, पीवी नरसिम्हा राव और चौधरी चरण सिंह को भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न 2024 दिया है। भारत रत्न कर्पूरी ठाकुर। कर्पूरी ठाकुर का जन्म 24 जनवरी 1924 को बिहार के समस्तीपुर जिले के पित्तौझिया, अब कर्पूरी ग्राम गांव में गोकुल ठाकुर और राम दुलारी देवी के यहाँ हुआ था। कर्पूरी ठाकुर का जन्म 24 जनवरी 1924 को बिहार के समस्तीपुर जिले के पित्तौझिया, अब कर्पूरी ग्राम गांव में गोकुल ठाकुर और राम दुलारी देवी के यहाँ हुआ था। उनका निधन 17 फरवरी 1988 को हुआ था। लोकप्रियता के कारण उन्हें जननायक कहा जाता है। उन्होंने 1952 में पहली बार सोशलिस्ट पार्टी के उम्मीदवार के रूप में ताजपुर निर्वाचन क्षेत्र से बिहार विधानसभा चुनाव जीता था। कर्पूरी ठाकुर वर्ष 1970 से 1971 और 1977 से 1979 तक दो बार बिहार के ग्यारहवें मुख्यमंत्री रहे एवं 1967 से 1968 तक बिहार के उप मुख्यमंत्री रहे। वे बिहार के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे। उन्होंने भारत की पहली बार अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी को आरक्षण दिया। उन्होंने 1977 में मुख्यमंत्री बनने के बाद मुंगेरी लाल आयोग की सिफारिशों को लागू किया था, जिस कारण पिछड़ों को नौकरियां में आरक्षण मिला।
वर्ष 1978 में उन्होंने एक अभूतपूर्व आरक्षण मॉडल प्रस्तुत किया, जिसमें ओबीसी आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों, ईबीसी महिलाओं और उच्च जातियों के बीच आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए विशिष्ट कोटे के साथ 26% आरक्षण आवंटित किया गया था। उन्होंने बिहार में उर्दू और दूसरी राजकीय भाषा का दर्जा दिया। उन्होंने बिहार में उर्दू और दूसरी राजकीय भाषा का दर्जा दिया। ये भारत रत्न पाने वाले चालीसवें मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले पंद्रहवें एवं बिहार से भारत रत्न पाने वाले चौथे व्यक्ति हैं। कर्पूरी ठाकुर भारत रत्न पाने वाले चालीसवें, मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले पंद्रहवें एवं बिहार से भारत रत्न पाने वाले चौथे व्यक्ति हैं। बिहार और पद्म पुरस्कार 2024। पद्म पुरस्कार 2024 के तहत बिहार के कुल सात व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2024 दिया गया है, जिसमें एक पद्म विभूषण, एक पद्म भूषण और पांच पद्मश्री शामिल हैं। पद्म विभूषण बिंदेश्वरी पाठक सामाजिक कार्य। बिंदेश्वरी पाठक का जन्म वैशाली जिले के रामपुर बाघेल गांव में 2 अप्रैल 1943 को एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। बिंदेश्वरी पाठक का जन्म वैशाली जिले के रामपुर बाघेल गांव में 2 अप्रैल 1943 को एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। पूरे विश्व में सुलभ शौचालय के माध्यम से स्वच्छता का संदेश देने वाले टॉयलेट मैन टॉयलेट मैन के नाम से प्रसिद्ध बिंदेश्वरी पाठक को मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है। उन्होंने 1991 में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। पद्म भूषण चंदेश्वर प्रसाद ठाकुर मेडिसिन। सीपी ठाकुर का जन्म मुजफ्फरपुर जिले के दुबहा नामक गांव में 3 सितंबर 1931 को हुआ था। सीपी ठाकुर का जन्म मुजफ्फरपुर जिला के दुबहा नामक गांव में 3 सितंबर 1931 को हुआ था।
उन्होंने कालाजार के क्षेत्र में क्षेत्र में किए गए अनुसंधान के लिए पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर सीपी ठाकुर को 1982 में इंदिरा गांधी सरकार ने पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। डॉक्टर सीपी ठाकुर को 1982 में इंदिरा गांधी सरकार में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। पद्मश्री सम्मान 2024 अशोक कुमार विश्वास टिकुली कला से संबंध। बिहार की 800 वर्ष पुरानी टिकुली कला को पुनर्जीवित करने के लिए रोहतास के अशोक कुमार विश्वास को पद्मश्री सम्मान दिया गया है। बिहार की 800 वर्ष पुरानी टिकुली कला को पुनर्जीवित करने के लिए रोहतास के अशोक कुमार विश्वास को पद्मश्री सम्मान दिया गया है। सुरेंद्र किशोर, साहित्य एवं शिक्षा पत्रकारिता। सुरेंद्र किशोर का जन्म सारण जिले के भराहापुर गांव में 2 जनवरी 1947 को हुआ था। वे पिछले पाँच दशकों से पत्रकारिता कर रहे हैं। सुरेंद्र कुमार का जन्म सारण जिले के भराहापुर गांव में 2 जनवरी 1947 को हुआ था। वे पिछले पाँच दशकों से पत्रकारिता कर रहे हैं। राम कुमार मल्लिक ध्रुपद गायन कला से संबंध। दरभंगा घराने के प्रतिष्ठित मल्लिक परिवार से ताल्लुक रखने वाले राम कुमार मल्लिक को पद्मश्री सम्मान दिया गया है। दरभंगा घराने के प्रतिष्ठित मल्लिक परिवार से ताल्लुक रखने वाले राम कुमार मल्लिक को पद्मश्री सम्मान दिया गया है। शांति देवी पासवान मधुबनी पेंटिंग में गोदना शैली कला। लहेरियागंज मधुबनी की शांति देवी ने जी ट्वेंटी सम्मेलन में चंद्रयान तीन पर पेंटिंग बनाकर लोगों का ध्यान आकर्षित किया था। लहेरियागंज मधुबनी की शांति देवी ने जी ट्वेंटी सम्मेलन में चंद्रयान तीन पर पेंटिंग बनाकर लोगों का ध्यान आकर्षित किया था। शिवम पासवान मधुबनी पेंटिंग में गोदना शैली कला से संबंध। लहेरियागंज मधुबनी के शिवम पासवान को मधुबनी या मिथिला पेंटिंग्स में गोदना शैली के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है।
लहेरियागंज मधुबनी के शिवम पासवान को मधुबनी या मिथिला पेंटिंग्स में गोदना शैली के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। बिहार और पद्म पुरस्कार 2023। बिहार के तीन व्यक्ति को पद्म पुरस्कार 2023 के तहत पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। श्रीमती सुभद्रा देवी कला क्षेत्र में, श्री आनंद कुमार शिक्षा और साहित्य क्षेत्र में, श्री कपिल देव प्रसाद कला क्षेत्र में। श्रीमती सुभद्रा देवी मधुबनी की मिथिला लोक चित्रकला सुभद्रा देवी को पेपर मैशी कला में उत्कृष्ट योगदान के लिए पद्मश्री दिया गया है। श्री आनंद कुमार सुपर थर्टी के संचालक और प्रसिद्ध गणितज्ञ श्री आनंद कुमार को शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में पद्मश्री सम्मान दिया गया है। श्री कपिल देव प्रसाद नालंदा निवासी कपिल देव प्रसाद को बावन बूटी बुनाई के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य हेतु पद्मश्री सम्मान दिया गया है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ मैं किसी नए टॉपिक के साथ अगले क्लास में। जय हिंद, थैंक यू.